तीन तरह की मिठाई आज मैं आपको बता रही हूँ। बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत डिलीशियस सी मिठाई है, तीनों डिफरेंट मिठाई है और बहुत मस्त है, बहुत ही बेहतरीन है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तीनों की रेसिपीज़ देखिएगा, घर में बनाइएगा, आपको बेहद पसंद आएगी। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पहली वाली रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे बोल में गुड़ ले लिया है, साथ में उसमें डाल दे रही हूँ पानी और इसको मेल्ट करेंगे, इसकी हम चाशनी बना देंगे। तीन इलायची तोड़ के मैंने डाल दी है फ्लेवर के लिए और इसको बॉईल कर लेंगे। कौन सी सिटी से वीडियो देख रहे हो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आपको थैंक यू कह सकूँ मेरे वीडियोस को देखने के लिए और शेयर करने के लिए। चाशनी तो चलो रेडी हो गई। एक पॉट में मैंने ले लिया है आटा और बेसन, दोनों आधा आधा कप ले लिया और धीमी आंच पे हमें इसे भुनना है। दो से तीन मिनट बस, उससे ज़्यादा नहीं, मतलब दो तीन मिनट इसको भुनना है हमें ऐसे ही बिना घी के। उसके बाद हम इसमें घी ऐड करेंगे। तो पहले इस तरह से कभी भी आप ड्राई रोस्ट कीजिएगा, जब भी आप मिठाई बनाओ उसके बाद ही आप घी ऐड कीजिएगा। तो घी मैं इसमें थोड़ा थोड़ा ही डालूँगी, ज़्यादा घी नहीं डालने वाली हूँ इस वाली मिठाई में। बहुत हेल्दी बना रही हूँ इस मिठाई को, इसको गुड़ से बना रही हूँ, घी भी कम यूज़ करेंगे हम इसमें। बस इसमें मैंने थोड़ा सा घी ऐड किया है और अच्छे से इसकी भुनाई कर लेंगे जब तक कि अच्छी सी स्मेल ना आने लग जाए और इसका कलर जो है हल्का सा गोल्डन ना होने लग जाए, मतलब जलाना नहीं है, इतना कलर हमें चाहिए। देखिए बढ़िया सा कलर आ गया। इसमें मैं डालूँ लेफ्ट ओवर घी। जब हम लोग मक्खन से घी बनाते हैं ना, मतलब मक्खन निकाल रहे उससे घी बनाते हैं घर पे, घी बनने के बाद जो नीचे बच जाता है मावे के जैसे, उसे लेफ्ट ओवर घी कहते हैं। वो मैंने इसमें थोड़ा सा ऐड कर लिया। आप चाहे तो बाहर का मावा जो रहता है वो भी इसमें आप डाल सकते हो, या नहीं डालोगे तो भी चलेगा, आप ऐसे भी मिठाई बना सकते हो। मावा भून लिया, उसके बाद मैं इसमें नारियल का बुरादा ऐड कर, तो मैंने तीन कप भर के ऐड किया है। आपको कम पसंद हो आप कम ऐड कर सकते हो, दो कप या एक कप आप डाल सकते हो। उसकी जगह पे आप आटे और बेसन की क्वांटिटी को आप ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट कटे हुए मैं डाल रही हूँ, जैसे कि मैंने बादाम ऐड कर ली, पिस्ता बारीक कटे हुए डाल लिए। इसको बढ़िया सा हेल्दी बना रहे हैं हम। बहुत बढ़िया मिठाई ये लगती है खाने में, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद पसंद आएगी। अच्छे से ड्राई फ्रूट को भी भून लिया। उसके बाद ये जो चाशनी हमने पहले बना के रखी थी गुड़ की, अब इसमें छान के मैं डाल दे रही हूँ। कभी भी गुड़ की चाशनी जो है छान के डालिएगा, कई बार गुड़ में कचरा होता है, इसलिए मैंने इसको छान के डाला है। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस को मैंने अभी बंद कर लिया है और अच्छे से मैं इसको मिला लूँगी। एक डो की तरह ये बन जाएगा, मिठाई का मिक्सचर हमारा बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो चलिए मिठाई का मिक्सचर जो है बिल्कुल रेडी, अच्छे से मिक्स हो चुका है। और ये देखिए कितना मस्त लग रहा है दिखने में, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी भी है। थाली को मैंने घी से ग्रीस कर लिया, उसके बाद ये मिठाई का मिक्सचर रख के इसको अच्छे से दबा लिया, चम्मच से सेट कर लिया। ऊपर से ड्राई फ्रूट कुछ कटे हुए रख दिए, उसको भी थोड़ा सा प्रेस कर लिया और इसको थोड़ी देर हम छोड़ देंगे।
एक घंटा रखने के बाद जो है अच्छी सी मिठाई सेट हो जाती है, उसके बाद आप इसको कट कर लीजिए अपने मनचाहे शेप में, चाहे तो आप इसके लड्डू भी बाँध सकते हैं। और ये मिठाई खाने के लिए बिल्कुल तैयार है तो आप भी इंजॉय कीजिए, बहुत मस्त है, ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट वाली रेसिपी। तो नेक्स्ट रेसिपी बना रही हूँ मैं मैंगो बर्फ़ी। उसके लिए मैंने आम को क्या किया था, हल्के कुनकुने पानी में वॉश कर लिया, अच्छे से नैपकिन से साफ़ कर लिया, पोंछ लिया। उसके बाद मैं इसको छील ले रही हूँ। छीलने के बाद इसके मैं पीसेस कट कर ले रही हूँ। ये भी बहुत ही यमी सी मिठाई है, इसको आप पूरा देखिएगा, बनाइएगा ज़रूर। आम क्योंकि गर्मियों में ही मिलेंगे। तो मैंने तीन आम लिए थे, तीनों आम को मैंने कट कर लिया, लगभग एक किलो आम है ये। अब क्या करेंगे, मिक्सी का पॉट मैंने ले लिया, उसमें इसको मैं डाल दे रही हूँ और इसकी जो है प्यूरी बना लें, एकदम बढ़िया सी फाइन सी पेस्ट बन जाएगी। ये देखिए फाइन सी पेस्ट बन गई। तो पूरे मैंगो की पेस्ट मैं रेडी कर ले रही हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने ये पेस्ट जो है रेडी कर ली है। चलिए मिठाई बनाना चालू करते हैं। तो कढ़ाई में मैंने दूध ले लिया, लगभग एक कप दूध, कोई भी दूध चलेगा जो आप यूज़ करते हो घर पे। टू थर्ड कप शक्कर का ले लेंगे यहाँ पे, शक्कर की जगह मिश्री का इस्तेमाल भी आप कर सकते हो। शक्कर को दूध में मिला लेंगे अच्छे से। फ्लेवर के लिए इसमें मैं इलायची डाल दूँगी, इलायची का पाउडर चूरा करके रखा था वो इसमें मैंने डाल दिया है। अच्छा सा बॉईल आ गया, इसमें मैं थोड़े से केसर के धागे भी डाल दे रही हूँ और अच्छा सा उबाल इसमें आ जाए। उसके बाद जो मैंगो की प्यूरी हमने बनाई है ना वो इसमें डालते जाएँगे, थोड़ा थोड़ा डालते जाइए, मिक्स करते जाइए। यहाँ पे आपको लगेगा दूध फटेगा, फटने दो दूध को, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे से वो आम में मिक्स हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छे से मैं आप धीमी आंच पे इसको भी पकाइएगा, बहुत छींटे उड़ते हैं। अच्छे से जैसे ये उबाल आने लग जाए ना, उसके बाद नारियल का बुरादा मैं इसमें डाल दे रही हूँ, लगभग दो कटोरी भर के। पहले एक कटोरी डाला, फिर अच्छे से इसको मिला दिया, उसके बाद फिर से दूसरी कटोरी डाल के और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। और तब तक इसको पकाएँगे जब तक कि अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता हमारा मिक्सचर। और पकाना भी धीमी आंच पे ही है। चार से पाँच मिनट में ये गाढ़ा हो जाता है, ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लगता मिठाई को बनने में। तो ये वाली मिठाई भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद पसंद आएगी। देखिए एकदम गाढ़ा हो चुका है। ग्रीस लगी हुई थाली में आप इस मिक्सचर को निकाल लीजिए, चम्मच से अच्छे से सेट कर लीजिए। कुछ ड्राई फ्रूट से आप इसको गार्निश कर लीजिए आपके पसंद के ड्राई फ्रूट से। चाहे तो मिठाई के अंदर भी आप डाल सकते थे ड्राई फ्रूट, मैंने ऊपर से ही गार्निश कर लिया। रख दीजिए फ्रिज में सेट होने के लिए एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद आप इसको बढ़िया से काट लीजिए, अच्छे से सेट हो चुकी है। तो इस मिठाई को भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कोई मेहमान आपके आए, ये बर्फ़ी आप खिलाओगे, मज़ा ही आ जाएगा, बहुत बढ़िया लगती है ये खाने में। तो ज़रूर इसको ट्राई करें। इसको आप फ्रिज में आप स्टोर कीजिएगा, जब खाने का मन करे ठंडी ठंडी ये मिठाई खाइए, मज़ा आ जाएगा। चलिए जो तीसरी मिठाई मैं आपको बता रही हूँ उसके लिए कढ़ाई में डाल देती हूँ मैं बेसन। एक कप बेसन मैंने यहाँ पे लिया है। बेसन को थोड़ी देर हम भून लेते हैं, चार से पाँच मिनट, बिल्कुल धीमे आंच पे भूनना है हमें।
अच्छी सी महक आने लग जाए उतना हमें इसको भुनना है, जलाना नहीं है। थोड़ी देर भुनाई करने के बाद हम इसमें घी ऐड करेंगे। कभी भी ऐसे कच्चे में ही मतलब घी में ही डायरेक्ट बेसन मत मिलाइएगा, बेसन को भुनने के बाद घी मिलाइएगा। <laughs> तो इस तरह से हम मिठाई बनाएँगे, मस्त मिठाई बनती है। घी मैंने डाल दिया, अब अच्छे से इसकी भुनाई कर लेते हैं। तब तक भुनाई करेंगे जब तक इसका कलर जो है ना अच्छा सा गोल्डन सा कलर नहीं आ जाता है। जलने वाला कलर नहीं, गोल्डन सा कलर। दो चम्मच मैं इसमें सूजी ऐड कर ले रही हूँ। अगर आप चाहो तो कीजिएगा, स्किप भी कर सकते हो। वैसे सूजी को कोई ज़रूरी नहीं है, हल्का सा करारापन आता है सूजी से, इसलिए मैंने ये सूजी इसमें डाली है। बस थोड़ा सा भुनने के बाद इसमें थोड़ी सी इलायची मैंने डाल दी। इलायची के जो दाने रहते हैं ना, उस, उसको मैंने थोड़ा सा कूट लिया था, वो मैंने इसमें डाल दिया। अब फिर से मैं थोड़ी सी भुनाई कर ले रही हूँ। तब तक भुनेंगे जब तक कि इसका कलर जो है अच्छा सा गोल्डन सा कलर नहीं आ जाता। ये देखिए अच्छा कलर आएगा तो मैंने गैस को तुरंत बंद कर लिया कि कढ़ाई अभी भी बहुत गर्म है। गर्म कढ़ाई में आप थोड़ा सा फिर से चला दीजिएगा। और इसमें भी मैं लेफ्ट ओवर घी यूज़ कर रही हूँ, जो कि मैंने अभी आपको बताया था, मक्खन से जब आप घी बनाते हो नीचे जो बच जाता है उसका इस्तेमाल मैं अक्सर करती हूँ। वो आप नहीं यूज़ करना चाहते हो, बाहर का मावा आप ले लो, खोया जो मिलता है उसको आप डाल सकते हो इस मिठाई में। नहीं डालना चाहो तो आप स्किप भी कर सकते हो। खोए को मिक्स कर लिया, आप गैस से मैंने उतार लिया है, उसके बाद मैं इसमें गुड़ ऐड कर रही हूँ। तो इसको भी मैं हेल्दी सा बना रही हूँ, गुड़ ऐड कर रही हूँ। गुड़ की जगह पे आप शक्कर पीसी हुई ले सकते हो। तो बस इसको मिक्स करना है और बिना गैस के, मतलब गैस बिल्कुल भी ऑन मत कीजिएगा, नहीं तो मिठाई जो है बहुत टाइट हो जाएगी, उसकी चिक्की बन जाएगी। और अभी मिक्सचर जो है हमारा मीडियम गरम है, बहुत ज़्यादा गरम में गुड़ मत डालिएगा, बिल्कुल मत डालिएगा। मीडियम गरम में गुड़ डाल के अच्छे से इसको मिक्स करते जाएगा, गुड़ मेल्ट हो जाएगा हल्की गरम में ही, और ये मिठाई का डो जो है वो बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगा। ये देखिए अच्छे से बंध चुका है मिठाई का डो। तो ग्रीस लगी हुई थाली में आप इसको निकाल लीजिए, घी लगा के मैंने अच्छे से इसको ग्रीस कर लिया था थाली को। मिठाई का मिक्सचर निकालिए और बहुत बेहतरीन सी ये मिठाई बनती। इस मिठाई को आप बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, मेरी फेवरेट मिठाई है। जब मैंने इसको बनाया इतनी मस्त लग रही थी खाने में, बहुत बढ़िया लग रही थी, घर में सबको बहुत पसंद आई थी। अच्छे से सेट करने के बाद मैंने कुछ ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर लिया। और इस मिठाई को फ्रिज में रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बाहर ही आप इसको रखिए। और सेट करने के लिए मैं आधा घंटा छोड़ दूँगी, जल्दी से ये टाइट हो जाती है, बढ़िया सी सेट हो जाती है मिठाई। ये देखिए आधे घंटे में ये सेट हो गया, मैंने फ्रिज में भी नहीं रखा इसको। और बस अपने मनचाही शेप में इसको काट लीजिए, चाहे तो लड्डू बांध लीजिए इसके, और ये आपकी मिठाई बनकर बिल्कुल तैयार है। तो ये वाली मिठाई बेसन की मिठाई बिना चाशनी के बनने वाली गुड़ की बहुत ही हेल्दी सी मिठाई है, ज़रूर इसको आप ट्राई करें। तो तीनों recipes आपको मिठाई की कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। पेज पे नए हो पेज को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, बाय गुरु जी।